नमस्कार साथियों, easy easy life YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। ye nahi padha to kya padha कि इस सीरीज़ में कक्षा छः Hmara Rajasthan के Chapter आठ आजीविका के प्रमुख क्षेत्र का आज हम अध्ययन करने वाले हैं। राजस्थान एक खनिज संपदा संपन्न प्रदेश है, फिर भी यहाँ पर काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जो इस प्रदेश को बहुत ही डाइवर्स या विविधतापूर्ण बना देती हैं। राजस्थान का साठ प्रतिशत भाग मरुस्थल है और कृषि मानसून की वर्षा पर निर्भर है, जिसे मानसून का जुआ भी कहा जाता है। वर्ष भर में यहाँ पर राजस्थान में तीन प्रकार की फसलें होती हैं, जिसमें सबसे पहले है रबी की फसल, जिसकी बुआई सर्दी में और कटाई गर्मी के प्रारंभ में यानी मार्च अप्रैल में शुरू हो जाती है। रबी की प्रमुख फसलें गेहूं, चना, जौ, सरसों हैं। खरीफ की फसल, खरीफ की फसल की बुआई वर्षा ऋतु के प्रारंभ में और इसकी कटाई शीत ऋतु के प्रारंभ पूर्व ही हो जाती है। इसका मतलब ये है कि इसकी जो बुआई है वो वर्षा ऋतु के प्रारंभ में जून जुलाई में प्रारंभ होती है और इसकी जो कटाई है वो अक्टूबर नवंबर से पहले पहले हो जाती है, नवंबर आने से पहले, सर्दी से पहले शुरू हो जाती है कटाई। इसकी प्रमुख फसलें हैं ज्वार, बाजरा, मूंग, कपास, चावल, गन्ना, मूंगफली, तिल। मोटे मोटे तौर पर ये मोटे अनाज वाली फसलें होती हैं, तिलहन वाली होती हैं। फिर है जायद की फसलें, जो मार्च अप्रैल से लेकर जून जुलाई तक के बीच में उगाई जाती हैं और काटी भी जाती हैं। प्रमुख फसलें हैं खरबूजा, तरबूज और ककड़ी। राजस्थान में कृषि की विशेषताएं। अब हम फैक्ट टू फैक्ट कुछ कुछ चीज़ें पढ़ने वाले हैं जो हमने सीधी ही वन लाइनर के तौर पर ले ली हैं। राजस्थान में कृषि की विशेषताओं में देश में सर्वाधिक बाजरा, सरसों व गवार का उत्पादन राजस्थान में होता है। उत्तर प्रदेश के बाद राजस्थान भारत में जौ, चना के उत्पादन में दूसरे स्थान पर है। पश्चिमी राजस्थान में सर्वाधिक बोया जाने वाला खाद्यान्न बाजरा है। दक्षिणी राजस्थान में सर्वाधिक मक्का की खेती की जाती है। राजस्थान में गेहूं का उत्पादन में श्री गंगानगर प्रथम है। पश्चिमी राजस्थान में इंदिरा गांधी नहर से करीब 17.5 लाख हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई की जाती है और 35 प्रतिशत फसली क्षेत्र में सिंचाई सुविधा उपलब्ध है। कुल सिंचित क्षेत्र के छियासठ प्रतिशत क्षेत्र की सिंचाई ट्यूबवेल या कुओं से व लगभग 33 प्रतिशत सिंचाई नहरों द्वारा की जाती है।
पशुपालन में राजस्थान का देश में दूसरा स्थान है। भारत का लगभग 11.27 प्रतिशत पशुधन राजस्थान में पाया जाता है। राजस्थान की बीसवीं पशु गणना 2019 में हुई थी, जिसमें यह उल्लेख किया गया कि ऊँटों व गधों की संख्या में चिंताजनक रूप से कमी हुई है। राजस्थान में खनन, राजस्थान को खनिजों का अजायब घर कहा जाता है। राजस्थान में सतासठ प्रकार के खनिज पाए जाते हैं। सर्वाधिक उपलब्ध खनिज रॉक फास्फेट है और सीसा, जस्ता, जिप्सम, चांदी, संगमरमर आदि के उत्पादन में राजस्थान का एकाधिकार है। चूना पत्थर, टंगस्टन, अभ्रक, तांबा, इमारती पत्थर आदि अन्य महत्वपूर्ण खनिज हैं। तो आज के लिए इतना ही। जुड़े रहिए इजी इजी लाइफ के साथ और please like, share and subscribe. धन्यवाद।